तो इस chemistry का paper अगर देने जाना तो सबसे बेले chemistry का paper कैसा आएगा वो समझना है इससे आप अगर यह समझ लोगे तो समझ पाओगे क्या क्या चोड़ना है क्या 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 स्किप करना यह पूरी तरह से analyze कर पाओगे तो सबसे बेले चलो समझ से paper pattern कैसा होता है और एक चीज़ ब यह में आने वाला है mcq 10 marks के and जो very short answer वो 8 marks के total हो गया 18 यह composer ही आपको करना ही है then short answer question number section B का है question number 3 से 14 तक रहेगा 12 आएगा पर 12 में से आप सभी को कितना करना है only 8 करना है कितना करना 8 तो 8 तूज़ा कितना हो जाग 16 ओके यह मैं color थोड़ा change कर देता हूं total 16 marks okay 16 marks का total रहेगा तो भाई आप समझ रहे हो यहां भी आपको चार जो question होंगे वो option में रहेंगे इसके बाद मैं बात करूं section C के अंदर question 15 से 26 तक मतलब total 12 questions आएंगे and 12 questions में से बस आपको करना है 8 question 8 threes are 24 और यह जो दिया हो है mark भी the option के साथ दिया हो है तो 24 marks मतलब यहां भी आपको 4 questions रहेंगे वो option में दिया रहेंगे इसके बाद मैं बात करूं long answer की तो long answer 27 से लेके 31 तक रहेगा और हर questions कितने marks करेंगे 4 marks करेंगे बड़ यहां तोटल 5 यहां गलत लिखा और 12 नहीं है total 5 questions आते हैं और उस 5 questions में से अपने को कितना question करना रहता है 3 questions करना रहता ह और हर questions कितने marks करेंगे 4 marks है और वो 2-2 में split रहा है तो मैं बाद में बताऊंगे जब आपको detail में और सब चीज़े explain करने माला एक वीडियो और आपको आने माला है तो यहां बस ही है समझ लो तो total आपको कितना करना है 3 questions और हर questions कितने marks करेंगे 4 तो 4 त्रीज़ा कितना हो ग जहें दो